हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम लोग Unique Problem In Mathematics के सीरीज में एक प्रॉब्लम को देखने वाले हैं। इसमें क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि if square root of x plus y equal 11 and x plus square root of y equal 7, then how do you find the solution that is x equal 4 and y equal 9। यानी यहाँ पे ऑलरेडी थंबनेल में हमने आपको सोल्यूशन दे रखा है कि x का वैल्यू 4 है और y के वैल्यू 9 है, तो आखिर ये वैल्यू जो है कैसे आएगा, तो आइए इसको हम सॉल्व करते हैं। इसमें सबसे पहले जो है क्वेश्चन में हमारा गिवन है कि square root of x plus y equal 11 और x plus square root of y equal 7, इन दोनों को एक साथ इक्वेशन फर्स्ट कंसिडर कर लेते हैं। अब यहाँ से क्वेश्चन देखने के बाद ही क्लियर हो जाता है कि x और y दोनों पॉजिटिव होगा, यानी अगर यहाँ पे जीरो हो जाएगा तो भी इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा, और निगेटिव होगा तब तो आपका स्क्वायर रूट के अंदर है तो इमेजिनरी ही हो जाएगा। इसी से हमको क्लियर हो जाता है कि x और y दोनों पॉजिटिव होगा। इसमें हम क्या करते हैं, कंसिडर करते हैं स्क्वायर रूट ऑफ एक्स को m और स्क्वायर रूट ऑफ वाई को n, और इसके बाद इक्वेशन फर्स्ट में वैल्यू को हम पुट करते हैं। तो आपको ध्यान रखना है कि जब स्क्वायर रूट ऑफ एक्स का वैल्यू m है तो इसका मतलब है कि x का वैल्यू क्या हो जाएगा, तो एम स्क्वायर, चूँकि दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे। वैसे ही स्क्वायर रूट ऑफ वाई के वैल्यू n है तो दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे तो y के वैल्यू एन स्क्वायर हो जाएगा। अब इक्वेशन फर्स्ट में आते हैं तो स्क्वायर रूट ऑफ एक्स की जगह m आ जाएगा प्लस वाई की जगह क्या हो जाएगा, तो एन स्क्वायर हो जाएगा इक्वल 11। फिर इसमें आते हैं तो x की जगह आपका हो जाएगा m square plus square root of y की जगह n equal 7 हो जाएगा। इन दोनों को हम इक्वेशन सेकेंड और थर्ड के तौर पे कंसिडर कर लेते हैं। अब यहाँ से m और n हमारा क्या होगा, पॉजिटिव होगा, क्योंकि जब तक पॉजिटिव नहीं होगा इक्वेशन को सेटिस्फाई कर पाना मुश्किल होगा, और साथ ही साथ इंटीजर भी होगा, क्योंकि इंटीजर नहीं रखेंगे तो बहुत सारा सोल्यूशन आने को तो आएगा बट सेटिस्फाई केयरफुली नहीं कर पाएगा। अब इसमें क्या करते हैं, इक्वेशन सेकेंड और थर्ड है तो हम क्या करते हैं, इक्वेशन सेकेंड से थर्ड को सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो इक्वेशन सेकंड का एल एच एस से थर्ड का एल एच एस सब्ट्रैक्ट होगा, फिर आर एच एस से आर एच एस सब्ट्रैक्ट होगा। तो एल एच एस में m plus n square minus m square plus n, और इधर हो जाएगा 11 माइनस सेवन। तो एक साथ इसको लिखते हैं हम, तो n square minus m square plus m minus n equal 4 हो जाएगा। तो n square minus m square को लिखा जा सकता है n plus m into n minus m, इसमें से माइनस कॉमन कर लेते हैं तो एन माइनस एम यहाँ भी हो जाएगा इक्वल 4। अब दोनों में एन माइनस एम दिख रहा है, कॉमन कर लेंगे तो पहले वाले से बचेगा एन प्लस एम माइनस दूसरे वाले से कुछ नहीं, यानी कि 1 बचेगा, इक्वल 4 हो गया। अब 4 यहाँ जो दिख रहा तो आपको पता होना चाहिए कि 4 जो है इसको लिखा जा सकता है 1 इंटू फोर या 4 इंटू वन भी लिख सकते हैं या 2 इंटू टू भी लिख सकते हैं। तो इसी 4 को लिखा गया 1 इंटू फोर, यानी प्रोडक्ट करेंगे फिर 4 आ जाएगा, या 2 इंटू टू प्रोडक्ट करेंगे फिर 4 आ जाएगा। अब इसमें जो है पहला पार्ट आपका एन माइनस एम है इंटू दूसरा part n plus m minus one है। तो पहले पार्ट का वैल्यू अगर 1 होगा तो दूसरे पार्ट का वैल्यू 4 होगा, या फिर आप ऐसे भी कर सकते थे कि पहले पार्ट का वैल्यू फोर और दूसरे पार्ट का वैल्यू वन, लेकिन इस केस में जो है सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा, क्योंकि वहाँ लिखते ना तो एन माइनस एम फोर आता, तो n plus m minus one आपका क्या आ जाता, तो वन आ जाता, यानी एन प्लस एम का वैल्यू टू आ जाता। तो समझिए कि दोनों का सम यानी एन और एम का सम टू और डिफरेंस फोर पॉसिबल नहीं होता, इसीलिए हम वन इंटू फोर लिए हैं, यानी पहले पार्ट का वैल्यू यानी कि एन माइनस एम का वैल्यू वन और दूसरा पार्ट यानी कि n plus m minus one का वैल्यू फोर, तो एन प्लस एम का वैल्यू क्या हो जाएगा फाइव। और इन दोनों को हम सॉल्व किए यानी n minus m equal one और n plus m equal five, इन दोनों को सॉल्व किए तो एम का वैल्यू टू मिला, एन का वैल्यू थ्री मिला। इधर वैसे ही टू इंटू टू लिखे हैं तो एन माइनस एम टू हो जाएगा और n plus m minus one two यानी कि एन प्लस एम थ्री हो जाएगा। इसको सॉल्व करेंगे तो एम और एन का value one by two comma five by two आ जाएगा, लेकिन ये जो है आपके गिवन इक्वेशन को सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा, यानी इक्वेशन सेकंड और थर्ड में अगर आप इस वैल्यू को पुट करते हैं सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा, इसीलिए हम पहले वैल्यू को सेलेक्ट करेंगे यानी टू और थ्री को। तो स्क्वायर रूट ऑफ एम का value, sorry square root of x का वैल्यू एम था, एम का वैल्यू टू है, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो रूट एक्स का स्क्वायर एक्स हो जाएगा, टू का स्क्वायर फोर, यानी एक्स का वैल्यू फोर आ गया। वैसे ही स्क्वायर रूट ऑफ वाई के वैल्यू एन जो कि थ्री है, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो वाई का वैल्यू क्या आ जाएगा नाइन, यानी फाइनली एक्स का वैल्यू फोर और वाई का वैल्यू नाइन आ जाएगा। तो थोड़ा सा ट्रिकली प्रॉब्लम था, आशा करते हैं कि आपको समझ में आ गया होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, थैंक यू।